क्रॉनिक फटिक सिंड्रोम यह जो बिमारी है यह मानसिक बिमारी है और इसका इलाज बिना दवय का कैसे करना उसके वारे में मैं आपसे जानकरी अभी आज दिने माला हूं आपको जान कर देता हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केलेकर मैं मनोविकार सेख्स रोग संमोहन तथा वेसम की तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं कभी सारे लोग जो है वो हमारे पास में नहीं आते वो इदर उदर गाते रहते डॉक्टरों के तरफ और उनको अलग अलग बीमारियां रहती है और उसमें सबसे अहम बीमारी जो है वो है कि ठक जाना शाम को लग ठक जाते और शाम को मतलब कोई उत्सा नहीं है शाम को नी शाम को हता है, मगर दिन में भी ये लोग ऐसा बहुत उत्सा से नहीं उत्ते, उत्सा से काम नहीं करेंगे, ज्यादा तर ये लोग काम की टालर्म टाल करेंगे, उनको बहुत ज्यादा जोश नहीं रहेंगा, काम में, उत्सा नहीं रहेंगा, ऐसे कोई नहीं नहीं कलपना से बात नहीं करें गया काम नहीं करेंगे तो बिल्कुल रहती बदन में दर्थ है थकान ज्यादा है नीन आती है ऑलता है उनको की सुनाची है और बदन में डर्थ और सरड़द इसके मारे फिर फिर वो reward रहा ग activ व्योंको दर्द हो रहे लिए काम नहीं करना फिर लोग हमारे पास में आते हैं या फिर हमको online counseling करते हैं निमबर नीचे दिये हैं वहां से वो number लेते और online counseling करते हैं कुछ लोग कुद भी आते हैं हमारे यहां दो hospital है जहां फिर्श्तारों के अलावा लोगों को भरती करते हैं तो विर यहां आते हैं मैं हर्दम family के साथ में जाज़ दर बुलाता हूं लोगों को ताकि family का background में मालूमात हो सकते एक वार family का मालूमात हो गया background क्या टेंशन है dominating थे वर्चस बताने वाले थे बहुत धावी होने वाले थे या बहुत गुसा करने वाले थे या और कोई बड़ा घर में ऐसा होगा कि जो कोई सद्मा हो गया कось गटना हो गया और सद्मा ऊसने मन को लगा लिया और वहां से फिर ये दिमाग में इसके लगते कि प्यार ने करतें क्या लोगों की ओपर ये क्या इसको जिलस है मत्सर है दुवेश है इसके साथ में क्या खुंदस दिमाग में बैटी हुई है तो क्या चल रहा है वे दिमाग में दिमाग ऐसा फ्री क्यों नहीं है उसका सबकॉंशेस माइन जो फ्री क्यों नहीं है तो वह हम जानकर रहे हैं हमारे पास में टेस्ट है व तो वहां से फिर उसको counselling करते है, मनसुप चार देते है, फिर उसको स्वसम्मों सिखाते है, और हिप्नो थेरेपी से उसका इलाज हम करते है, फैमिली के लोगों को बताते हैं कि किस तरह से इससे बरताओ करना चाहिए, क्या किया कि इसका इसकी बिमारी जल्दी ठीक हो जाएगी, का खानपन कैसा अच्छा होंगा, काम कैसे करने लगेगा, तो उसको reward जो है, वो कैसे मिलते जाएंगे, कि reward therapy वो भी हम करते रहते है, अपरन कंडिशनिंग टेकिनिक उनको सिखाते रहते है, और इससे फिरे धिरे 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 उसमें फायदा होता है, अच्छा हो जाता है, इसमें दवाई बहुत ज़्यादा काम नहीं करते, मतलब है यह डिप्रेशन का एक टाइप, मंगर इसमें दवाई बहुत ज़्यादा काम नहीं करता भी दवाई किसको चाहिए और बोलता कि नहीं मुझे दवाई चाहिए, तो दवाई भी देते हैं, हम फ्लियॉक्सिटिन है, एमिप्रेमिन है, या एमिट्रिप्टिलिन है, या फिर सब अलग अलग तरह के ऐसे सारा जो है, उसमें सी दवाई है, या फिर डियॉल उक्सिटिन यह भी काम करती है, तो ऐसे कुछ दवाई हैं हम देते हैं, और उससे भी उसको फायदा होता है, और लोग अच्छा जीवन जी सकेंगे, आप हमारे पार्टनर बन जाएंगे, विशन मुक्त भारत और सब के लिए मानसिक स्वास्त ते मारा मिशन है, उसमें आप पार्टनर बनोगे, यह आपको अच्छा लगाता है, जरूरू शेयर करो, लाइक करो, बेड़ आइकाउन के पर क्लिक करो, ताकि मेरे वीडियो की नोटिविजन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे, थैंक्स पर वाचिए, कर दोॉन आपको में आपको अपको अच्याता जापको अच्छा लगाता है, जरूरू करो, बछुर शेयर को अच् morallymer czy ne椅पिश्श पार्टनरू जापको अच्याता है,